दोस्तो अगर आपने accounting का course complete कर लिया है और आपने company में job के लिए apply भी कर दिया है लेकिन अब बार यह आपके interview देने की तो जब भी आप interview देने जाओगे तो उससे पहले आपके mind में थोड़ा सा confusion भी है थोड़ा सा आपके मन में डर भी है फिर पता नहीं मुझे वहां पर किस किस टाइप के question पुछे जाएंगे केवल question ही पूछेंगे या फिर कोई software में practically entry करवा के भी मुझे से देखेंगे तो यानकि इस टाइप का डर एक fresher accountant के मन में होता है सभी के मन में होता है जब भी कोई किसी भी company के अंदर कोई पहली बार कोई interview देने जाते है तो थोड़ा आपसे software में कोई करवा के देख ले भी आप credit note की entry करके बताओ तो आपको किस टाइप से entry करनी होती है तो दोस्तों हम discuss करेंगे अगर आपसे कोई ये बात पूछ ले अगर हम credit note customer को issue करते है तो उसकी entry का कैसे करनी होती है और उस entry का effect हमारी books पर का पढ़ता है और सेम इसी क अगर हमें को credit note receive होता है company की तरफ से तो उसका effect हमारी books पर क्या effect पढ़ता है उस credit note receive का और उसकी entry हमें किस परकार से करनी होती है कौन से लेजर बनेगा कौन से लेजर को कहां पर हमें show करना पढ़ता है कौन-कौन से लेजर पर इनका effect आता है तो अगर आपने किसी institute से आप तो ज्यादा तर institute वाले जो fox आप पर करेंगे वो परत्याज voucher पे, sale voucher पे, payment receipt पे या फिर कुछ tally software के books knowledge के according आपके option के बारे में आपको बता देते हैं लेकिन एजर विजनस के रूप में जीतना हमारा परत्याज sale voucher की जो entry होती है तो उसका कहिन के effect मारा अधर जो voucher होत का मतलब क्या होता है और credit note receive का मतलब क्या होता है क्योंकि सारी entry आपको मैं practically voucher के साथ बताने वाला हूँ, journal entry आपको बताऊंगा, laser का effect बताऊंगा और इसके साथ साथ इसकी entry आगर आपको टेली software में करने के लिए बोल दी जाए तो इसकी entry आपको किस परकार से करनी होती है सारी entry आपको मैं practically करके बताऊंगा, अगर आप एक fresher accountant और credit note के बारे में और जादा थोड़ सा deeply जाना चाते हो तो वीडियो का पुरा end तक देखेगा, तब ही आप सारी बातें समझें आप होगे, यहमें credit note किस condition के अंदर issue करना होता है, और कितने तरीके से credit note को issue किया जात है, कितने तरीके से credit note हमें receive होता है, सब कुछ आपके सामने live और practical रहने वाला है, तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मौन सुथार और स्वागता आप सभी का एक पार फिर से आपके अपने यूटूब चैनल पर, तो दोस्तों वीडियो की शुरूआत करें, उसे पहले आ तो सुरुआत करते हैं वीडियो की, तो दोस्तों सबसे पहला हम पॉइंट बात करेंगे credit note issue की, यान कि अगर हमारी company की दुवारा customer को credit note issue किस condition में किया जाता है, तो तीन reason basic होते है credit note issue करने के, पहला हो गया आपका against sale return के, दूसरा हो गया against discount के, commission के, bonus के, और तीसरा हो गया रिजन आपका against price difference का, तो तीनों का मतलब हम practically तरह के से जानते हैं, और उसके बाद हम बात discuss करेंगे credit note receive की, तो दूस्तों सबसे पहले हम इस वीडियो को और ज़्यादा practical तरिके से बनाने के लिए हमने कुछ tax invoice और credit note यान पर बनाए है, अब हमारी company है smart computers राइशन करकी, औ और हमने ABC company को एक tax invoice हमने issue किया यहाँ पर, और यहाँ पर कुछ हमारे पास product है जो हमने इस ABC company को sale किया है, जिससे कि item ABC, आपके पास item कुछ भी हो सकती है, यह इनकी quantity है, और यह इनकी हमने per quantity के या इनकी per fees के per unit के हमने इसे पैसे charge किया है, और इस तरिके से यह कुछ हमारे tax rate और इस तरिके से यह taxable invoice बन गया, 6800 रुपे का, तो यह तो था एक simple बात है, भी हमने customer को sale invoice issue कर दिया, तो अब बात आती है credit note issue करने की, तो अब सबसे पहले माने दी हमने customer को यह product हमने sale किये, और customer ने क्या हुआ, भी हमने 30 स्टमबर 2022 को यह sale invoice बनवाया, और उसके बाद customer customer ने हमें क्या किया, भी दो तारीक को उस product में से, एक product में से कुछ quantity वापिस कर दी, अब वो सेम सारा product भी वापिस हो सकता है, और उस product में से कुछ पार्ट आपके पास है, आ सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, तो सबसे पहली बात हम करते है credit note का, जो हमारा बनता है sale return के against के तो अब आपको ये voucher देखने कंदर बिल्कूल ऐसा ही लगेगा, जैसा कि हमने ये tax invoice बनाया था, difference क्या रहेगा, सबसे पहले जहाँ पर आपको ये tax invoice जो दिखाई दे रहा है, तो ये tax invoice रहता है केवल sale invoice के उपर, और आपने customer को credit note issue किया है, sale return के against में, तो यहाँ पर tax invoice ल लिखाऊगा, ये हो सकता है, ये sale return वहाँ पर नाय लिखाऊ, ये मैंने आपको केवल समझाने के लिए यहाँ पर इसके आगे sale return लिखाऊ है, otherwise ज्यादा तर ये credit note ही लिखा होता है, और बाकी AGTs आपको tax invoice की तरह ही दिखेगा, और दूसरा आपको यहाँ पर दिखेगा credit note क का number, क्योंकि वो invoice है और ये credit note है, तो ये credit note का number आएगा, और दूसरा अब यहाँ पर कुछ detail और भी लिखी होती है, भी आपका original invoice number क्या था, और उसके बाद में original invoice की date क्या थी, यानि कि ये समान वापिस आया तो जैसी बात है, समान को आपने पहले sale क्या था, तो sale क्या था उस customer के अंदर उसका invoice number क्या था, और उस invoice की date क्या थी, तो date भी आपको यहाँ पर इस credit note के उपर जुरूर मिल जाएगी, और इसके बाद में ये जो date जिस तारिक को हमने issue करना होता है, और उसके बाद में customer का नाम, और उसके बाद में यहाँ पर आजेगी item B, और item B के तो 110 और दो quantity है, तो total multiply करेंगे, तो 220 रुपए की value बनेंगी, जिसके अंदर taxable value है 166 रुपए 13 पेसे की, और इसके अंदर SGST tax total हमारा, GST tax 23 रुपए और सतावन पेसे का, total summary आपको यहाँ पर मिल जाती है, taxable value 166 रुपए 13 पेसे की, 11 रुपए 79 पेसे CGST tax और 11 रुपए 79 पेसा SGT tax के रुप के, तो यहनके customer का यह हमने 220 रुपए जमा कर लिया, तो एक reason हो गया आपके पास में credit note, sale return के against के अंदर जो हमने issue करते हैं, जो कि पहला point अपनी यहाँ पर देखा था, against sale return, तो वो भी credit note है, अब हम बात करते हैं, दो number against discount, अब against discount का credit note कब किया जाता है, माली जी अब बहुत सारी company होती है, भी अपने product को, अपनी business को growth करने के लिए customer को थोड़ा सा लालच दिया जाता है, लालच का मतलब भी आप हमारे से इतनी quantity टा हो, तो हम आपको इतनी रुपे का discount देंगे, इतनी रुपे का हम आपको gift देंगे, तो इस तरीके से यह sale promotion हम को कह सकते हैं, business की growth करने के लिए, अब माली जी हमने customer को discount दिया, माली कुछ भी हमारी deal रही होगी, भी customer आप मारे से इतने product उठाए, तो हम आपको 100 रुपे अलग से कोई discount देंगे, अब माली जी customer का हमारा 100 रुपे का discount हमने दिया, तो इस condition में हम क्या करते है, भी customer को यह simple दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, bonus करते हो, incentive कर सकते हो, तो यह credit note हम इस customer कर सकते हैं, और इसका effect का पड़ेगा, वो हम इस general entry से समझेंगे, तो अब सबसे पहला और तीन number हमारा था, price difference का, और price difference का मतलब क्या हो गया, भी अब देखो, सबसे पहला क्या था, भी यह जो credit note हमने तीन number credit note issue किया हुए, अब इसके अंदर क्या था, भी हमने customer को, जो समान यहाँ पर हमने sale किया था, इस invoice के अगेंस्ट के अंदर, तो आप इस credit note के अंदर देख सकते हो, एक यह credit note है, यहाँ पर किसी भी type का कोई GST की detail हमने नहीं लिखी, और यहाँ पर यह एक GST detail लि आइटम है, एक C, इस C आइटम के अंदर क्या हुआ, भी हमने quantity तो 30 सेल करनी है, यह तो 30 सेल करनी थी, लेकिन हमने पर quantity का जो rate हा, पर piece का जो rate हा, वो 120 रुपे चार्ज कर लिया, लेकिन हमारी जो डिसकस होई थी, वो 117 रुपे थी, मानने जी, 115 आओ सकती है, 118 आओ सकती है, अब हम यहाँ पर जो credit note इसू किया, वो 117 रुपे के साब से किया हुआ, अब 117 रुपे का मतलब क्या हो गया, भी 117 रुपे लेने थे, और जबकि हमने customer से 120 रुपे ले लिए, तो इसका मलब पर piece का 3 रुपे हमने customer से जादा ले लिए, और 3 रुपे पर piece का जादा ल इन्वोई से बना है, वो 6800 रुपे का बना है, हम इसको एक बार यहाँ पर रकम लेख लेते हैं, ताकि हमारे अच्छी तरीके से समझ में आजेए इसको, अब यहाँ पर रकम थी हमारी 6800 रुपे की, तो यहाँ पर 90 रुपे ज्यादा ले लिए, तो अगर इसमें से माली इन्वोईस हमारा 170 रुपे का ही बनता, तो टोटल विल्यो मारे पास कितनी बन जती, 6710 रुपे की, अगर इन दोनों का डिफरेंस अगरम देखें, भी 8600 में से अगर 6710 रुपे का माइनस करते हैं, तो यह इफेक्ट मारे पास कितनी रुपे का का नेट, 90 रुपे गा, तो 120 रुपे के साफ से, तो अब हम इसको क्या बोलेंगे, भी कोई बात नहीं है, हम आपकी 3 रुपे के साफ से जो 90 रुपे फालतू ले लिए, हम आपके अकाउंट में वापिस है, जो क्रेडिट कर देंगे, लेकिन अब इसका सिधा क्रेडिट हम नहीं करेंगे, क्यों नहीं रुपे से, यानि कि आपने कस्टमर से सेल की माउट ज्यादा ले ली, तो जाइसी बात है, आपने टेक्स भी ज्यादा लिया उस माउट के उपर, तो यह जिसे हम करते हैं, 120 रुपे, तो 120 रुपे की अमाउट है, अब हम आ लिजी इसको एक बार हम नोट करते हैं, भी 3050 रुपे, इसी को हम AGT जे एक बार कोपी कर लेते हैं, और जाधा आपको समझ में आजाएगा, बस वीडियो का पूरा देख लिजीए का तब आपको सारी बाते हैं, समझ में आजाएगी, क्रेडिट नोट से रिलेटर कोई भी आपकी क्वेरी है, जो नहीं रहने वारी है, अम माली जी, इस 120 रुपे के साबसे हमारे पास में, हमने कस्टमर से 3050 रुपे और 424, 244 रुपे टेक्स ले लिया, और अगर हम बात करें, इसकी 117 रुपे का इन्वोशी अगर हम बना देते हैं, तो हमारे पास डिफरेंस कितना रहता, अगर हम इस में माइनस करते हैं, 3050 बास में से 294 रुपे का, अगर माइनस करते हैं, तो चस्टमर से 6 रुपे शासी पेसे एक साइड का, और 6 रुपेस ळ्यार के समान की अक्चुल वेल्य। का भी हमने पेसा ज्यादा लेस調़ तो अब इसी को पूरा करने के लिए हम क्या करेंगे, ये प्राइस डिफरेंस का credit note बना के देंगे, अब ऐसी condition के अंदर क्या होता है, पिस सबसे पहले तो original invoice का number लिखा जाता है, कौन सा invoice आपने sale किया था, तो एक number invoice था, उस invoice की date ये थी, कौन से product का पैसा आपने फालतो लिया, ये उसका access and code आजएगा, वहाँ पर उसके बाद इस access and code का tax rate क्या था, 18% का, तो total value तो थी, 90 रुपे हमने फालतो लिया थे, लेकिन actual value समान की जो taxable value थी, वो 16 रुपे और 27 पेसे किया है, इसमें 6 रुपे 6 पेसे और 6 रुपे 6 पेसे हमने tax भी वापिस हो, reverse कर लिया, तो customer के खाते में तो 90 रुपे और ये taxable value, अब इनका effect कहा पड़ेगा, वो हम दे चेंज कर देते हैं, वहाँ पर 100 BC कर देते हैं पर इसको, तो ये 68 रुपे हमने customers के खाते में invoice issue किया, तो ये 6800 रुपे हमने customer के account के अंदर इसको debit कर दिया, customer का नाम क्या था? ABC Company, और उसके बाद हमारे पास उसके अंदर 5%, 12% और 18% की sale थी, तो ये 5 बार 18% की अलग-लग sale क value आगी, तिन्नों trading count की, और ये हमारे पास total tax आगया CGSD का और SGSD का, तो इस तरीके से ये हमने entry कर दी पहले इस tax invoice की entry को, उसके बाद हमने credit note issue किया था, sale return का, तो इसकी entry क्या बनने वाली है, इसकी entry ये बनेंगी, हमने जो 12% का, जो sale किया था, उसमें से कुछ product हमारे पास वापिस आ गया, तो 166 रुपे और 43 पे से की, हम वापिस sale return को वापिस debit करेंगी, और इसी तरीके से 11 रुपे 79 और 11 रुपे 79 को, SGSD और CGSD tax को भी हम वापिस reverse करेंगी, क्योंकि अपनी जो हमने output tax था, हमने लगा था, उसी tax के amount में से, ये tax मारा अब कम होने वारा है, और इस तरीके से ये ABC कमपनी के खाते में 220 रुपे पूरी amount को, क्रेडिट करेंगे, उसके बाद हम लेजर पे entry कांप रेगी, वो भी देखेंगे, लेकिन एक बार credit note की entry देख लेते हैं, उसके बाद हमने 2 number credit note issue किया था, डिसकाउंट का, तो ये discount का, हमने 100 रुपे को debit किया, और कमपनी के खाते में 100 रुपे हमने credit कर दिये, और उसके बाद में जो price difference का था, price difference के अंदर क्या था, भी जो हमने 18% की जो sale करी थी, उस sale के अकाउंट के अंदर वापिस हम थोड़ा से उसको reverse करेंगे, यानकि जो हमारी sale थी, वो sale हमारी अब कम हो जाएगी, और इसी तर no credit note की journal entry with tax invoice, अब हम बात करते हैं laser की, तो अब laser हमने सबसे पहले ABC कंपनी का ही laser हमने create किया, तो सबसे पहले आप देखो भी 6800 रुपे की value बन गी, कौन से value बनी है, जो हमने customer को ये वाला sale invoice इस्यू किया था, 8800 रुपे का, तो ये 8800 रुपे customer से हमने लेने है, तो ये 8800 रुपे हमने customer के account के अंदर ये, इस debit के column में दिख दिये, उसके बाद में 220 रुपे का customer का समान वापिस आगया हमारे पास में, तो ये 220 रुपे हम इस customer के account के अंदर वापिस है, जो credit करेंगे, इसी तरीके से customer को हमने 100 रुपे का अलग से ओर discount दिया था, जिसका credit note हमने 2 ब रुपे हम यहाँ पर इसके वापिस है, जो जमा कर देंगे, तो ये तो था इस customer का हिसाब, अब इसके closing balance की बात करें, तो यहाँ तक हम इसे 6800 रुपे इसका debit balance, उसके बाद में 220 रुपे का समान वापिस आगया, तो customer का वापिस रह गया, इसी तरीके से 100 रुपे इसके discount ह रुपेस का balance रहा, इसी तरीके से इसका balance जो जैसे जैसे credit होता रहेगा, balance जैसे amount को debit होगी, वापिस balance जो increase हो जाएगा, और उसके बाद में हमने 5% का laser create किया था, तो 5% हमारे पास 900 रुपे, 38 पैसे की sale थी, और उसके बाद में हमने ये 12% की भी sale करी थी, तो sale की actual value थी थी value आप दे सकती हूँ, यही थी 2900-400 रुपे और 39 पैसे की, तो यह हमने 2900-400 रुपे के वापिस कर दी, credit कर दिया, और उसके बाद में customer हमारे को समान 12% वाला वापिस दे गया, तो जिसकी value थी 106 में रुपे, 30 पैसे, जो कि हमारा sale return बना था, और यह 12% का product था, और इस 12% के अंदर 116 में रुपे और 30 पैसे समान की taxable value बनी थी, तो हम अब हम क्या करेंगे, इस laser के अंदर हम वापिस 12% sale laser को ही debit करेंगे, अब यहां पर आपके पास दो बाते depend करती है, यह तो आप GST 12% sale account को ही debit करो, या आप GST 12% sale return के नाम से हम अलग से laser create करें, तो उसके account के अंद इसको सेम laser को ही वापिस है, डेविड कर देते हैं, अब हमारी 12% की sale की value अगर हम देखा जाए, तो 1964 रुपे का हमने समान सेल किया था, जिसमें हमारे पास 116 रुपे का समान वापिस आ गया, तो जिसकी वज़े से हमारे पास समान की 12% की sale है, वो 1760 रुपे और 86 पैसे ही र हमने कस्टमर से पहले ज्यादा ले लिया था, तो हमने कस्टमर को यह difference है, जो वापिस credit note इसू कर दिया, तो उसकी वज़े से क्या हुआ, यह 16 रुपे 27 पैसे का जो हमने, जो price difference का credit note इसू किया था कस्टमर को, उसकी जो taxable value हमने 18% sale के account के अंदरी debit कर दी, क्यों कर दी, क् लिकिन गलती से हमने 3050 रुपे ले लिए, अब कैसे ले लिए, अगर इसका direct effect देखना चाहते हो, देखो, बी 3050, और 3050 में से यह समान, एक तरी किसम कह सकते है, यह मारी जो sale है, यह हम यह नहीं कह सकते है, भी 26 रुपे 27 पैसे का समान वापिस आ गया, समान नहीं आया, यह प्राइस डिफरेंस है, रेट फालतू ले लिया था, रेट को वापिस हमने sale के अंदर ही वापिस इसको debit कर दिया, तो यह 294 रुपे और 89 पैसे की है, अगर हम इसको invoice पे अगर हम जाके देखें, तो कस्टमर को अब माली जी 117 रुपे पहले हम कर देते, तो आप देख सकत अगर हम यहां पर तीने जार पचाहस रुपे की अगर हम वापिस कर देते हैं, तो आपका आगी जाक की जो एफेक्ट है, वो कम हो जाएगा, क्योंकि उसके कंडिशन के अंदर आपको वापिस प्राइस का क्रेडिट नोट इशू करने की जरूरत नहीं है, अब तीने जार उन पेसी करे जाएगी, और इसी तरीके से अगर हम टेक्स की बात करें, CGST और SGST टेक्स की, तो हमने जो कस्टमर से सेल इंवोईश इशू किया था, तो उस दोरान हमने कस्टमर से टेक्स चार्ज किया था, 460 रुपे और 22 पेसे का, अब इसके अंदर कस्टमर ने हमारे पा इस रिवर्स करेंगे, तो इस तरीके से ये टेक्स की अमाउंट भी हमारे पास है, जो रिवर्स हो जाएगी, अब हमारा जो टोटल नेट आउटपुट रहने वाला है, वो ये रह जाएगा, 393 रुपे और 69 पेसे, यहनकि अब हमारी जो पेबल की जो लायलवेटी बन रह है, वो 373 रुपे और 69 पेसे की मनती है, और इसी तरीके से जो हमने डिसकाउंट दिया था, वो डिसकाउंट अब हमारा 100 रुपे कामने डेबिट कर दिया, तो ये तो थी हमारी जनल इंटरी और लेजर की बात, अब बात आती है भी इसका इफेक्ट कहा पड़ा, तो इफे सटकी, कस्टमर हमें ये समान वापिस कर दिया, तो एक जूल में मारी सेल रहेगी, 1766 रुपे और 60 पेसे की, तो ये एक तो करना हुआ, भी मारी सेल रिटर के क्रेड़ नोट से हमारी सेल है, जो कम होती है, दूसरा अगेंस्ट डिसकाउंट, जो कि हमने दो नंबर चाह बढ़ता है, और नेट प्रोफिट हमारा कम होता है, और तीसरा रिजन अगेंस्ट प्राइस डिफरेंस के अंदर क्या होता है, इस प्राइस डिफरेंस के अंदर भी हमारी जो सेल की वेलिव है, वो कम होती है, और उसके साथ साथ जो हमारी सीजिस्ट और एजजिस्ट टैक्स की जो liability है वो भी हमारी कम होती है अब कम होने का मतलब अभी आप देख सकते हो जिसे लेजर में हमने देखा CGST टैक्स का तो यह एक्टिल में हमारी सेल इन्वोज के अदार पर यह liability यह बनती थी लेकिन यह हमारी सेल लेटन के अगेंस्ट के अंदर हमारी tax के liability और थो यह जस्ट इसका apposite हो जाएगा अपोजीट होने का मतलब आपको credit note receive किस condition में होता है अगेंस्ट परचेज रिटन के यह यानकि माली जी आपने किसी company से कोई goods परचेज किया और उस product को आपने company को वापिस रिटन कर दिया तो आपकी तरफ से तो परचेज रिटन होगी ले परचेज की value आपकी कम होती है कम होने का मतलब माली जी आपने को 500 रुपे का कोई goods परचेज किया उसके अंदर आपने 100 रुपे का return कर दिया तो अब आपकी actual परचेज कितनी रह जाएगी 400 रुपे की 500 का खरीदा 100 का वापिस कर दिया तो 400 रुपे के आपकी net effect रह जाएग परचेज का तो ऐसे कंडिशन के अंदर आपकी परचेज की amount जो कम होती है अगर हम बात करें अगेंस्ट डिसकाउंट है अगर माली जी कंपनी भी अपने विजनस को growth करने के लिए आपको कुछ थोड़ा लालस देती है कोई gift देती है कोई आपको discount देती है तो इस कंडिश के अंदर की होता है हमें expenses खरचा होता है मारी company का और net profit हमारा कम होता है और इस condition के अंदर मारे पास अगर दसी हुए आपको credit note तो इस अगेंस्ट के अंदर आपकी company का जो income है वो बढ़ती है अब तीसरा था against price difference का अब price difference की condition के अंदर भी क्या होगा भी आपकी company की जो purchase है वो कम होगी और सास के साथ आपकी जो tax की जो liability है वो आपकी बढ़ेगी क्योंकि अम्माली इस company को आपने समान return किया या आपके price difference मालेजिए कोई rate difference था 100 रुपे का था company ने 100 मालेजिए 20 रुपे लगा दिया तो वापिस जो 20 रुपे का difference है तो company आपसे जो 20 रुपे का extra charge कर लिया जैसा कि हमने मारे customer से जो extra पैसा चार्ज किया था मालेजिए इस invoice के अदारक के ओपर तो वो पैसा हमने इस credit note के थुरू वापिस ले लिया अभी हमारी liability और ज्यादा कम होगी तो प्रसेज अगर आपको receive होता है तो इस against के अंदर आपकी liability है जो बढ़ेगी इसका just यान कि जो हमारा credit note issue होता है और जो receive होता है वो इसका just है जो अपोजिट हो जाएगा तो दोस्तो आई होप कि इस वीडियो से आपको कुछ जुरूर सीखने को मिला है अब हम बात करते हैं इसकी entry हम टेली software में किस परकार से करते हैं तो दोस्तो सब मेरे entry करने के लिए सबसे पहले एक बीसी laser का हम एक बार laser खो सकते हैं तिन्नों entry मैंने already करके रखी हुई इसल 1800 रुपे की तो यह sale in voice बन गया तो इससे क्या हुआ भी customer का खाता 6800 से debit हो गया उसके बाद में 220 रुपे का customer हमारे को sale return कर दिया तो हमने customer को क्या हुआ यह credit note issue कर दिया अब credit note किस तरी किस issue किया हुआ पार्टी का नाम उसके बाद item B 2 अब मैंने यहां पर क्या किया है GST 12% का sale है उसके 12% return का एक अलग से laser मेंने create किया है तो मैं चाहता तो इस sale 12% के अंदर भी डाल सकता था लेकिन मैंने यहां पर अलग return का laser create किया है इसका effect क्या पड़े को भी हम देखते हैं और इस voucher को मैं मैंने accept कर दिया उसके बाद में 100 रुपे कर discount का हमने credit note issue किया था तो वह entry आप चाहो तो credit note के अंदर भी आप कर सकते हो अदर बाइज आप जनल इंटरी भी पास कर सकते हो कोई दिकत नहीं है तो मैंने discount credit के नाम से laser create किया under group इसका रखा मैंने indirect expenses और ABC company को credit कर दिया जो हमारा customer था और इसी तरीके से यह price difference का था इसको आपको थोड़ा सा द्यान से समझें आपको एक तो सबसे पहले जो voucher का जो mode credit note का वह आपको एजे वाउचर रखना होगा आपने एजे वाउचर यहां पर इसको रखा ABC company को हमने credit किया 90 रुपे जो total amount थी उसके बाद में जो हमारी sale थी GST sale 18% उसी account को मैंने यहां पर वापिश debit किया 60 रुपे और 28 पैसे से और उसके बाद में CGST tax और HGST tax account को वापिश डेबिट कर दिया 6 रुपे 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 इस तरीके से यह तीनों entry आपकी pass हो जाएगी तीन तो आपके रहेगी credit की और एक रहेगी sale की अगर हम टेली के साफसे देखे जाए तो आपका customer का जो बलेंस हैब और यही बात अगर हम देखें एक्सल के अंदर लेजर के अंदर देखते हैं तो 6,390 रुपे का बलेंस डेबिट रहते हैं अब हम बात करते हैं इसके sale के effect की तो इसके लिए हम चलते हैं अब हम चलते हैं अब हम चलते हैं अब हम चलते हैं अब हम चलते हैं झाल झाल